हेलो नमस्कार दोस्तों आज का हमारा टोपिक है विंडो 11 में अंकंट्रेवल एरर को कैसे फिक्स करते हैं यानि विंडो स्टार्ट नहीं वो पा रहे तो इसको कैसे फिक्स करते हैं वो देखेंगे और प्लीज गया यदि आप लोग अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं क चलिए शुरू करते हैं आप जब विंडो 11 को अपडेट करते होंगे अपडेट होने के बाद आपके केस में भी ब्लैक स्कीन आता होगा यानि तो ब्लू एसकन आता होगा तो इसको कैसे करते हैं वो देखेंगे इसको फिक्स करने के लिए आपको क्या करना जब आप system restart करत यानि विंडो 11 का बूटेबल पेंड आपको बना लेना है उसके थुरू आपको बूट करके यहां पर आपको एडवांस मोड में आ जाना है दोनों मेठोड में से किसी भी मेठोड पर आप एडवांस मोड पर आएंगे तो यहां पर यह सारा ओप्शन आपको दिखने लग ज सबसे पहले आपको क्या कहने है lo 녹 एह इसके उपर आपको क्लिक कर देंई कीलिक करते इस तरह से अ IT is आपको जाएगा ऊसको अक्रति कर लिए प्रॉंड करके चेक कर लिजेगा आपका प्रवांस मन नहीं होता है nevertheless यहां पर आपको क्लिक करने के बाद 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 यहां पर आपक जएदातर case में F7 होते हैं तो वहां पे चेक कर लिए आपके case में वहां पे क्या लिखा हुआ रहा है safe mode में जानाने के लिए वहां पर क्या key press करने के लिए वह key press करके आप safe mode में चले जाएगा safe mode में जाने के बाद यदि वहाँ पे चला जाता है इसका मतलब आपका problem fix हो जाएगा तो वो चीज आप यहाँ से check कर सकते हैं चलिए अब हम क्या करते हैं यहाँ पे back आ जाते हैं safe mode में जाने के बाद भी आपका problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना यहां पर एक option देख जाएगा uninstall update इसको पर आपको click करना है click करने के बाद यह window आ जाएगा यहां पर आपको दो option दिख जाएगा यहां पर latest quality update दिख जाएगा यहां पर latest feature update दिख जाएगा यहाँ पर मैं इसलिए uninstall नहीं कर रहा हूँ नहीं तो यह ज्यादा लंबा प्रोसेस हो जाएगा यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं आपके किसमें यहाँ जो भी अपडेट होगा इसको uninstall करके उसके बाद सिस्टम को restart करके आप चेक कर लिजेगा आपका problem solve हो जाएगा इसके बाद आपको क्या करना यहाँ पर next पर क्लिक करना है इसके बाद यहाँ पर आपको देखेंगे तो यहाँ पर local restore करना शुरू कर देगा तो आपको क्या करना है complete होने तक यहाँ पर आपको wait करना है रियस्टोर होने के बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ आजाएगा system restore complete successful इस तरह से लिखा हुआ आजाएगा अब आपको क्या करना यहाँ पर आपको क्लिक करते हैं इस तरह से यह restart होना शुरू हो जाएगा रियस्टोर होने के बाद यहाँ पर भी लिखा हुआ आजाएगा system restore complete successful आप आपको क्या करना है यहाँ पर क्लोज करने के बाद आपका problem solve हो जाएगा आपके case में फिर भी problem solve नहीं होता है तो आपको क्या करना है वहाँ पर advanced mode पर आपको आना है चलिए मैं वहाँ पर आपको ले जाके दिखाता हूँ आपको आगे क्या करना है यहाँ आने के बाद आपको क्या करना है यहाँ पर आपको टुर्बल सूट के उपर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद यहां पर आपको दिख जाएगा रिशेट दिस पीसी इसके उपर आपको क्लिक कर देना है क्लिक करते हैं इस तरह से विंडो ओपन हो जाएगा यहां पर आपको दो ऑप्सन दिख जाएगा यहां पर आपको दिखेगा कीप माई फाइल इस ऑप्सन यहाँ पर आप अपने हिसाब से कोई एक सेलेट कर लीजियेगा उसको पर आप किलिक करके इसको रिसेट करके चेक कर लीजियेगा आपका problem solve हो जाएगा अब आपको क्या करना है, यहाँ पर कमांड परोट दिख रहा है, इसके बाद आपको क्लिक करते हैं, क्लिक करते हैं, इस तरह से CMD ओपन हो जाएगा, इसके बाद आपको क्या करते हैं, यहाँ पर क्लिक करते हैं, इस तरह से CMD ओपन हो जाएगा, इसके बाद आपको क्या करत तो यहां पर आपको देख जाएगा program file window यहां पर आपको देख जाएगा जैदी आपके case में यह साड़ा option नहीं दिख रहा है इसका मतलब आपके case में cdav के अंदर window install नहीं है किसी और drive के अंदर window install होगा यानि तो किसी और drive के अंदर यहां पर दिखेगा तो ये चीज़ यहां से आप confirm कर लिजेगा उसके बाद आपको क्या करना है यहां पे आपको tap कर देना है cd, cd tap करने के बाद आपको space देना है इसके बाद आपको forward slash करना है इसके बाद यहां पे आपको tap कर देना है window, इसके बाद forward slash इसके बाद यहाँ पर आपको tap कर देने system 32 इसके बाद आपको forward slash इसके बाद आपको config इसके बाद यहाँ पर आपको enter कर देने जैसा मैंने tap किया है वैसे tap करके आप enter कर दीजेगा अब आपको यहाँ पर tap कर देने md space यहाँ पर file name डाल देजेगा यहाँ पर कुछ भी नाम र सकते हैं इसके बाद आपको क्या करने इंटर कर दिने अब आपको क्या करने यहां पर टैप कर दिने कोपी स्पेस दीजेगा इसके बाद यहां पर स्टार डॉट स्टार इसके बाद स्पेस दीजेगा अब आपको वहां पर यह नाम टैप कर दिने जो भी आपने नाम रखा थ तो नाम यहाँ पे आपको टैप कर दिने है, अब आपको यहाँ पे इंटर कर दिने है, इंटर करते हैं, यहाँ से यह कमांड रन हो जाएगा, रन होने के बाद यहाँ पे यहाँ पे यह कोपी हो जाएगा, अब आपको यहाँ पे टैप कर दिने है, इस तरह से टैप किजेग इसके बाद start tap करना है, dot tap करना है, इसके बाद फिर से आपको start tap करना है, इसके बाद space देना है, यहाँ पे dot dot इस तरह से tap किजेगा, इसके बाद यहाँ पे आपको enter कर देना है, enter करते हैं, इस तरह से यहाँ पे आ जाएगा, अब आपको क्या करना है, यहाँ पे a tap कर देना है यानि आउल टैप करना है यहाँ पे टैप की जाएगा इसके बाद यहाँ पे आपको इंटर कर देना है इंटर करते हैं यह सारा कोपी हो जाएगा यह सारा प्रोसेस सक्सेस्फूल होने के बाद आपको क्या करना है इस विंडो को यहाँ से क्लोज कर देना है क्लोज करने के ब इस तरह से आपका विंडू स्टार्ट हो जाएगा आपको मैं 45 प्रोसेस बताया हूं किसी एक प्रोसेस से इस एरर को आप फिक्स कर सकते हैं और प्लीज गैए चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें थैंक यू